यह किस तरह की राज़नीती है? अपना क्रेडिक लेना जाती है कि हमारा बिल है? यह बिल आपका नहीं है आप जो बिल ने कराए वो गलत बिल है और यदि इसके लिए किसी ने अंदोलन किया तो वो घीता बुखर जी है वो सुस्वा सुराज है आपने यह नहीं बोलकर इस मह इसमें आप समझीना पूर यह बहुत है? इसमें? की महिलाओं के पारे में कैysis को यह सोसते हैं आप नहीं रहें इसी सद्लिध में सदस पे doing to ourselves कि इन के पार्टी ये बडरे लेदाद कें अपुजिशन के व कहते हैं कि परकटी महिलाएं आजाइंगे, जा मैस में लोन के Lee दूसरी बात दूसरी बात जो है ये दूसरे नेता जो है 2011 में मैं मैं अध्याग जी आपको दो कहानी बताना चाहता हूं और ये वर्सों से मेरे मन में था इस पार्लेमेंट में दो बात संजोग से मैं 2009 में सांसाथ बनकर आया अनुराग ठाकुर जी से लेके राजना जी सवों के साथ काम करने का मोगा मिला से 2011 और 2013 में दो हैंकर घटना उभी इसी वेल में हमारे दभान मंत्री जी हैं जो कहते हैं कि जिसकी मैं सुर्वात करता हूं उसका अंत भी करता हूं यदि यह महिला रिजर्वेशन यहां आया है तो महिलाओं को अधिकार मिलेगा मिलकर रहेगा दुनिया की कोई ताकत इसको नहीं रूख सकती है लेकिन इनके यहां क्या दिक्कत है सर इनके यहां सबसे बड़ी दिक्कत है और अभी जितने स्पीकर बोलने वाले है सर वह स्पीकर 2026 में यह आठ आठ टिकल एक टीटू पढ़िए संभिधान को जो आए पढ़िए जो संभिधान में लिखा हुआ है कि सेंसस होगा सेंसस के बाद डिलिमिकेशन होगा और डिलिमिकेशन के बाद जो है हम उसको लागो करेंगे और यह आठ टिकल एक टीटू करा रहा है यह एक टीटू करा रहा है अबाद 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 आपने पार्टी का और इस देश के मानने प्रधान मंत्री जी सुक्र बुजार हो कि इस इस इतहासिक बिल पर इस इस इतहासिक बिल पर मुझे बोलने का मौका दिया मानने अध्यक जी मैं अध्यरंजन जी को इतना पुतना चाहता हूँ क्या मैलाओ की चिंता सिर्फ मैलाए ही करेगी पूरुस नहीं कर सकते हैं कि इस प्रकार के समाज की आप रचना चाहते हैं भाई मैलाओ की चिंता मैलाओ का ही मैलाओ से आगे बढ़कर भाईयों ने सोचना चाहिए यही इस देश की परंपरा है मैलाओ के बारे में सोचने का अधिकार सभी को है तो हमारे साथी संसत निशिकान जी खड़े हुए है इसमें उनको क्या अपत्ती है उनको खड़ा होने नहीं मिला पहले इसलिए ठोड़ा जेलस हो रहे हैं साथ निशिकान जी मानी अध्यक जी मानी अध्यक जी कौंग्रेस या उसके समर्थक दल किस तरह से लोककंत्र का गलाद होटते हैं वो मैं उदारानुट मैं गाउं में पैदा हुआ मेरे माँ पिताजी आज भी गाउं में रहते है आज जब मैं पार्लेमेंट के लिए चल रहा था तो मेरी माँ आज एम्स देवघर में भरती है सर उसने मुझे फोन किया कि बेटा यदी पार्टी तुमको मौका देती है तो आज इस बिल के बारे में जरूर बोले और इसलिए कहा उसने कि जो महिला है सर आज यदी सारे पुरुस यहां मौजूद है उसका कारण महिला है यदी महिला नहीं रोती तो पुरुस का कोई एक्जिस्टेंस नहीं होता और आज क्योंकि कॉंग्रेस की गलतफामी है गलती है सर और ये जितने अपोजिशन के लोग है वो इतने वर्सों तक इस बिल को लेकर नहीं आए हमारे मानने प्रदान मंत्री जी ने ये नैतिक साहस दिखाया हमारी पार्टी ने ये नैतिक साहस दिखाया आज हम दिल लेकर आये हैं कि इनके पेट में दर्दो रहा है हम बर्सों से सुनते रहे सर कि जननी जन्म भूमिश्चो स्वरगाद पी गरिये सी यत्र नारियस्तु पुज्यंते रमंते तत्र देवता लेकिन क्या हुआ इस देश में महिलाएं स्कूल एजुकेशन के लिए परिशान थी जब तक माननी अटल व्यारी बाजपी जी की सरकार नहीं आई सर्व सिक्षा अभ्यान इस देश में नहीं आया महिलाओं का जो है सिक्षा का लेवल नहीं बढ़ पाया सर महिलाएं यदि बच्चियां स्कूल जाती थी तो उनको जो है खाना बना कर जाना पड़ता था सर और इसको जब हमारे प्रधान मंत्री जी ने देखा तो मिड डे मिल स्कीम जब तक की सरकारी स्कूलों में लागू नहीं हुआ तब तक महिलाओं की संख्या बच्चियों की संख्या नहीं बड़ी सर और उसके बाद जो सबसे बड़ा प्राबलेम था इस देश के प्रधान मंत्री ने जो सबसे बड़ी बात की तो उनको सम्मान दिया सर सारे स्कूल में स्मिती रानी जी उसमक्त एचार्डी मिनिस्टर थी सारे स्कूलों में सोचाले बनाकर महिलाएं कैसे अच्छा से पढ़ेंगी बत्या कैसे आगे बढ़ेंगी उसी का ये उधारन है और उससे आगे बढ़कर आज जो कल से लेकर परसों से लेकर मानने प्रधान मंत्री जी लगातार बोल रहे हैं कि सही समय है यही समय और इसी समय पर आज ये एतिहासिक सेशन बुलाकर मानने प्रधान मंत्री जी ने महिलाओं को जो सम्मान देने का काम किया उसके लिए हम भारती जन्टा पार्टी के कारी करता गौरबान भी थे हैं और हम उनका आदा और रमन करते हैं कि उन्होंने महिलाओं को आरक्षन देने का फैसला कि सर मैं पढ़ रहा था काफी बाते कहीं मैं केवल दो तीन चीजें बताना चाहता हूं फिर अपने बिसे पर आऊंगा सकता है ये देश इस संबिधान से चलता है और इसका आर्टिकल एटी टू मनिस्टिवारी जी यहां बैटे हुए है कल से लगातार वो संबिधान संबिधा ये देश संबिधान से चलता है मैं आर्टिकल 243D और टू आर्टिकल 243T जिसके लिए कि उन्होंने बढ़ा आपने आपको गौरवानमीत महसूस किया कि हमने पंचायत में जो है महला रिजर्विशन लागू किया बढ़ाचा किया लेकिन ये आर्टिकल में 243D और 243D हमने तो नहीं दिया आप दोनों को पढ़ लीजिए 243D और टी क्या पंचायत में किस तरह से रिजर्विशन होगा और मिनिस्वल कॉर्परेशन में किस तरह से रिजर्विशन होगा आपने उसके लिए कभी OBC की बात तो नहीं कि यदि इस आर्टिकल में यदि आपने डाला होत तो आप जब करिए बहुत अच्छा इतने वर्सों से आपको नहीं दिखाई दिया उसी तरह से 1947 से लेकर उन्चास तक ये पूरा समिधान सभा चलता रहा परसों से यही भासन सुन रहे हैं सर इस कॉंस्टिच्वेंट एसेंबली से लेकर उन्हें सबाबन से लेकर आज तक का सिरुल ट्राइब को रिजर्वेशन नहीं है आप कौन सी नहीं बात के वल पॉलिटिकल एंगल के लिए आते हैं आपने जब नहीं किया जब तक आज तक जो है भारत के संभिधान में ये कहा गया कि राजिसवा में कोई रिजर्वेशन नहीं होगा और जब मानिये कर्परेशन में कोई बीची को रिजर्वेशन नहीं होगा और आर्टिकल एक टू है सर जो एडजस्मेंट ऑफ इस सेंसस की बात कर रही है और सीट बढ़ाने की बात सब पढ़ लीजेगा इस आर्टिकल को इसमें कहा गया है कि 2026 तक सभी चीज़ों को हमने फ्रीज कर दिय क्या है आप उसके ऊपर जो है काते हैं कि 2024 से लागू कर दीजिए तुरत सुप्रीम कोट में जाएगा और सुप्रीम कोट में तुरत रो स्टक डाउन हो जाएगा क्या आप चाहते हैं कि महिला को रिजर्वेशन नहीं दे और जिस तरह से आप केवल राजनीति के माध्यम स इस महिला रिजर्वेशन को लॉलीपाप बनाते रहे घुमाते रहे वही भारती जन्ता पार्टी करे हमारे प्रधान मंत्री जी हैं जो कहते हैं कि जिसकी मैं सुर्वात करता हूं उसका अंत भी करता हूं यदि यह महिला रिजर्वेशन यहां आया है तो महिलाओं को अधि स्पीकर बोलने वाले हैं सर वो स्पीकर 2026 में यह आठ आर्टिकल 82 पढ़िए संभीधान को पढ़िए जो संभीधान में लिखा हुआ है कि सेंसस होगा सेंसस के बाद दिलिमिटेशन होगा और दिलिमिटेशन के बाद जो है हम उसको लागू करेंगे और यह आर्टिकल 82 का रहा है यह 82 का रहा है सर सर पूरे पूरे देश दुनिया में कोरोना के कारण लोग मरे माने प्रधान मंत्री जी के कारण आज 140 करोड लोग बच गए इस पार्लेमेंट को चलाने में आप जैसे लोगों को क्या समस्या हुई सर लोग सभा राजी सभा लोबी सभी जगा सांसाग बैट कर कानूल पास करते रहे भाई मरता था तो भाई का लाज जलाने के लिए कोई नहीं जाता था पिता मरते थे तो पिता का लाज जलाने के लिए बेटा नहीं जाता था उस कोरोना से बचकर हम आये हैं दो साल के बाद आपका तो आपने क्यों नहीं कराया कितने लोग थे जो रोड पर घुम रहे थे कितने लोग थे जो खाना खिला रहे थे सारे जगा के ट्रेन बंद थे सारे जगा की स्थितियां बंद थी भागलपूर पूरा जो है भारत जो है किस तरह के विकट पर इस्तिती में था सर मानिया प्रधान मंत्री जी 140 करोण लोगों को बचा के लाए हैं और सेंसस जो संबेदानिक चीज है उसको जब हम लागू करेंगे ये लागू होगा आज आप का रहें क्यों ने लागू किये देश में फिर से ये गलत तरह का माहूल पैदा करने की कोशिस करने सर 2020 और 2021 के माहूल के बाद करोना के बाद कैसे सेंसस लागू हो सकता था कैसे सेंसस हो सकता था और मानि ग्रीमंत्री जी बैटे हैं हमेशा करते हैं कि मैं कोई गैर संबेधानिक काम नहीं करूंगा कोई औ होना है तो उसका भी डेग, घोसित होगा, सेंसस होगा, डिलिमिटेशन होगा, और महिलाओं को रिजर्वेशन में लगा, यही तो इस बिल में है, 334 से जिसके बारे में की मादी कानून मंत्री जी कह रहते हैं सर, लेकिन क्या समस्या है कि ये अपने जो 26 पार्टियों का एक गमंडिया गटबंदन मनाया है सर, इंडी एलाइंस, इंडी एलाइंस, उसके सारे नेताओं का मैं हासन पढ़ रहा था, आज सोनिया जी जब बोल रही थी, तो मुझे लग रहा था कि वो राजनीती से उपर उठकर बोलेंगे, तो कि वो अपोजिशन की आवास थी, मैं उ आवाज उठाई, वो बेंगॉल की गीता मुखर जी थी, और भारतिय जनता पार्टी की सुस्मा स्वराज थी, ये दोनों यदी नहीं रहती, तो आज ये दिन भी देखने को नहीं मिलता, 33% यदी रिजरबेशन, लोकसभा और बिधान सभा में यदी लागू होने वाला है और मानिय प्रधान मंत्री जी लेकर आये हैं, इन दो महिलाओं का, लेकिन सोनिया जी ने अपने पूरे भासन में ना गीता मुखर जी का जिक्र किया, ना सुस्मा स्वराज का जिक्र किया, ये किस तरह की राजनीती है? अपना क्रेडिट लेना जाती है कि हमारा बिल है, य ये बिल आपका नहीं है, आप जो बिल लेकर आए, वो गलत बिल है, और यदि इसके लिए किसी ने अंदोलन किया, तो वो गीता मुखर जी है, वो सुस्मा स्वराज है, आपने ये नहीं बोलतर इस महिला बिल में भी राजनीती करने की कोशिस की, और आज का पूरा क्रेड जो जीता वो सिकंदर, जो गोल मारता है, या बंगाल के लोग बैटे हुए है, जो गोल मारता है, उसी के नाम से गोल माना जाता है, माने प्रधान मंतरी जी गोल मारने को तयार है, ये भारती जंटा पार्टी का पिल है, और ये मानी प्रधान मंतरी जी का पिल है, आपको के बारे में कैसा सूचते यह सूचते हैं अब नहीं रहे इसी सदन के सदस थे राजी सवा के भी सदस थे इनके पार्टी के बड़े नेता थे एपोजिशन के वो कहते हैं कि परकटी महिलाएं आ जाएंगी क्या महिलाओं के लिए इस तरह की बाते हों नीचीए दूसरी बात दूसरी बात जो है ये दूसरे नेता जो है 2011 में मैं मैं अध्यक जी आपको दो कहानी बताना चाहता हूँ और ये वर्सों से मेरे मन में था इस पार्लेमेंट में दो बार संजोग से मैं 2009 में सांसाथ बन कर आया अनुराग ठाकुर जी से लेकर राजना जी सवों के साथ काम करने का मौका मिला सर 2011 और 2013 में दो भेंकर घटना हुई इसी वेल में 2011 में जब 2010 में ये बिल पास हो गया राज्यसभा में और जब यहाँ 2011 में जिसकों कि ये लागू नहीं करना चाहते थे बिल लेकर आए के सांसदों को इसी कॉंग्रेस में इसी वेल में पीता सर दो बिल था एक महिला रिजर्वेशन का 2011 में और 2013 में प्रमोशन इन रिजर्वेशन और प्रमोशन इन रिजर्वेशन में मैं जब बात करूँगा तो ये पूरे के पूरे बेंच खड़े हो जाएंगे सर यही वी नरायन स्वामी बिल को पेस कर रहे थे समाजबादी पार्टी के यस्वीर सिंग सिडूल कास थे सर यह काते अनिकार की बात सिडूल कास सिडूल ट्राइब की बात करते सर यही यस्वीर सिंग यहाँ पार्लेमेंट में उस तरफ से गए भी नरायन स्वामी का हुनोंने बिल खीच लिया इस पार्लेमेंट में इसी लोग सभा में सर सबसे पहले बेल में यदि उसका कॉलर पकड़ने के लिए कोई आया ते ही मैडम स्वीमती सोनिया गादी जिस्तिर से और नीरत सेखर वहाँ खड़े थे मुलाइम सिंह यादब बाहर थे और मैं वहाँ से कूट कर टेबल पर आया और मैंने कहा कि आप यहां की तानासा नहीं है आप यहां की रानी नहीं है इस बेल में आप मारपिट नहीं कर सकती हैं और इनके जो तिने लेपिडेट थे विलास मुतेबार से लेकर सवनुद को पिटा ये दो रोग हटना है जो है चाहे महिला रिजर्वेशन का हो चाहे ये प्रोमोशन रिजर्वेशन का हो ये पारलिमेंट है सर सब को सत्य बोलना चाहिए और मुलाइम सिर्यादब ने कहा यदि बीजेपी नहीं होती तो आज के डेट में हमारे सांसद नहीं बसते आपने तो सांसदों के हद्या करने की गोश्षिस की और उसी दल के साथ उसी 26 दल के साथ ये आए हैं जिनका की मांग सिखता ही नहीं है कि महिला को रिजर्वेशन मिले चाहे वो रास्टे जनता दल है चाहे वो समाजबादी पा चाहे कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जो इनको सपोर्ट कर रही है सर और उनी के दबाव में ये कानून के विरोध में जाकर इस संबिधान के विरोध में जाकर और उसके सारे उधारने के 96 से लेके आस तक क्यों नहीं लाग हुआ उसी के कारण ये कभी OBC रिजर्वेशन क की बात करते हैं कोटा विदिन कोटा की बात करते हैं राज्य सभा में जो है उसको अधिकार देने की बात करते हैं बिधान परिशद में क्यों नहीं रिजर्वेशन दिया उसकी बात करते हैं फिर वो बात करते हैं कि 2024 से क्यों नहीं लागू होगा इनको सब कुछ पता है य मेरे माँ पिता जी आज भी गाउं में रहते हैं यदि बाबा साहब अंबेदकर का या संभिधान नहीं होता भारती जन्ता पार्टी नहीं होती उस दिर मैंने कहा उस दिर मैंने कहा कि आपने गाउं नहीं देखा है गरीबी नहीं देखा है महिलाओं के स्थितिया नहीं डौरी के केस में जिस तरह से आपने बनाया, आज यदि आपने कई एक कानून ऐसे पास किये हैं, जिसमें लोग महिलाओं को नौकरी देने के लिए तयार नहीं होते हैं, आपने महिलाओं को रोकने का प्रियास किया, महिलाओं को बढ़ाने का प्रियास नहीं किया, और हम जो वो केवल और केवल मांगी मोदी जी की देन है भारती जन्ता पार्टी की देन है हम संब्धान संबत काम करते हैं और मेरा सब उसे आग रहा होगा कि दल पार्टी से उपर उठकर जो यह संब्धान आटिकल 802, 243D और 243T जिन आधार पर यह संब्धान चलता है उसके आधार स्रीमती कनी मोजी जी